तो यहां पर question है हमारा यह time and work का और SSC GD के papers में question पूछा गया है question क्या है five women can complete a work in eight days पाच women है जो एक काम को एक काम को eight days में complete करी इस तरह से लिखा जाता है five women एक काम को जितने दिन में complete करी उसको divide करके नीचे लिखो ठीक है तो एक वोमन कितने दिन में करेंगी यह five को नीचे लिखर आजाओ दिवाइड में one upon eight multiply by five eight five जा कितना हूंगा forty one upon forty ठीक है तो एक दिन में one upon forty काम कर रहे है मतलब एक वोमन यह काम 40 दिन में करेंगी ठीक है आगे क्या बुले है while eight children eight children take ten days to complete इसी काम को दस दिन में complete कर रहे हैं तो एक को नीचे लिखर आजाओ एक चिल्रन हो जाएंगा eight multiply by ten 80 मतलब अगर एक चिल्रन काम करेंगा तो आसी दिन लगाए मतलब वोमन उसका double काम कर रहे है चालिस दिन में complete कर दे रहे है ठीक है अब आगे पूछाए how many days will two women and four children take to complete the work two women plus four children कितने दिन में complete करेंगे two women ठीक है two two one's are two two's are और यह 0 तो आपका आगया one upon twenty plus four one's are four two's are eight zero यह आगया one upon twenty अभी यहाँ पाट इनॉम्टास सेम है तो उपर का प्लस कर दो one plus one क्या हो जागा two नीचे 20 तो two women plus four children कितने दिन में complete करें two one's are two ten's are one upon ten अब इसको उल्टा कर दो तो यह हो जागा ten upon one इसका मतलब कितने दिन में complete कर रहे हो नीचे one आया उसको लिखो मत लिखो एक हूँ था ten days में दो वूमन और चाल चेड़न विलकर यह काम दस दिन में complete करेंगे तो option है यह पर आपका करेंगे